हेलो, जय हिंद दोस्तों, मैं संजय सेन आप सभी का स्वागत करता हूं taruna defence academy के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर और आशा करता हूं कि आप सभी अच्छे होंगे और अपनी पढ़ाई अच्छे से कर रहे होंगे। तो दोस्तों, आज मैं आपको सेट नंबर 4 करवाऊंगा army technical के लिए, ठीक है। इससे पहले मैं आपको 3 सेट करवा चुका हूं, अगर आप नए हैं तो उनको ज़रूर देखें आप, ठीक है, और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं क्वेश्चंस फटाफट। <clears throat> तो क्वेश्चन फर्स्ट है आप लोगों के सामने। पहले मैं आप लोगों के लिए क्वेश्चन पढ़ूंगा, ठीक है, फिर ऑप्शन बोलूंगा आप लोगों के लिए, इतने आपको आंसर जो है अपना टिक कर लेना है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, which is the largest flower in the world? विश्व में सबसे बड़ा पुष्प कौन सा है, ये पूछा है। ऑप्शन है, option A lotus, option B rose, option C rafflesia या ऑप्शन डी लोडोसिया। तो विश्व का सबसे बड़ा पुष्प कौन सा है? तो इसका जो सही आंसर है वो होगा आपका ऑप्शन सी करेक्ट। रेफ्लेशिया जो है विश्व का सबसे बड़ा पुष्प है, ठीक है। और अगर आपसे पूछे कि विश्व का सबसे बड़ा फल कौन सा है तो वो हो जाएगा आपका ऑप्शन डी लोडोसिया, ठीक है। तो ये दोनों आपको याद रखने हैं। Next question number second, which was the first country to start civil services competition? Civil सेवा प्रतियोगिता शुरू करने वाला पहला देश कौन सा था, यह पूछा है। तो ऑप्शन आपके सामने, option A Bharat, option B Britain, option C चीन या ऑप्शन डी ऑस्ट्रेलिया। तो सबसे पहले सिविल जो एग्जाम होते हैं, सिविल सर्विसेज एग्जाम्स होते हैं, उनकी जो शुरू करने वाला जो देश था पहला, वो था आपका ऑप्शन सी करेक्ट, यानी चाइना ने शुरू किया था, ठीक है। याद रखना, कुछ लोग ब्रिटेन टिक करेंगे लेकिन वो गलत हो जाएगा, ठीक है। Next question number 3, what is the term of the vice president of India for how many years? Bharat के जो उपराष्ट्रपति हैं उनके कार्यकाल की सीमा कितने वर्ष की होती है, ठीक है, यह पूछा है। ऑप्शन है 5 वर्ष, ऑप्शन बी 3 वर्ष, ऑप्शन सी 6 वर्ष या ऑप्शन डी 9 वर्ष। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन ए करेक्ट, ठीक है। और ये 5 साल के लिए होता है उपराष्ट्रपति का, और राष्ट्रपति का भी, दोनों का ही 5 साल के लिए कार्यकाल होता है। और जो उपराष्ट्रपति है इसका जो नियुक्ति है वो आर्टिकल 63 में आती है, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है अगर याद हो जाए तो। Next question number 4, who administers the oath to the president of India? Bharat में राष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाता है? ठीक है, ऑप्शन है मुख्य न्यायाधीश, ऑप्शन बी उपराष्ट्रपति, ऑप्शन सी प्रधानमंत्री या ऑप्शन डी गवर्नर। भारत के जो राष्ट्रपति होते हैं उनको शपथ कौन दिलाता है? तो ये दिलाते हैं आपके ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, मुख्य न्यायाधीश यानी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया। ठीक है, सुप्रीम कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश होते हैं वो उनको शपथ दिलाते हैं। आपसे पूछा जा सकता है राष्ट्रपति जो है अपना शपथ जो त्याग पत्र देता है वो किसको देता है? तो वो देते हैं उपराष्ट्रपति को, वाइस प्रेसिडेंट को। ठीक है, दोनों याद रखना। Next question number 5, who was the author of the book Karmayogi? Karmayogi पुस्तक के लेखक कौन थे ये पूछा है। ऑप्शन है Pandit Jawaharlal Nehru, option B Premchand, option C Harilal या ऑप्शन डी अश्वघोष। तो कर्मयोगी पुस्तक काफी फेमस पुस्तक है, ठीक है, और इसको लिखा था ऑप्शन डी अश्वघोष जी ने। ठीक है, next question number 6, where did Lord Buddha give most sermons? भगवान बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश कहाँ दिए थे? ऑप्शन है option A Pali, option B Shravasti, option C Sarnath या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। भारत जो भगवान बुद्ध थे उन्होंने जो सर्वाधिक उपदेश दिए थे वो दिए थे आपके ऑप्शन बी करेक्ट है यहाँ पे, श्रावस्ती में जो है सबसे ज्यादा उपदेश दिए थे। और किस भाषा में दिए थे? वो दिए थे पाली भाषा में। ठीक है, और आपसे पूछा जा सकता है कि भगवान बुद्ध ने जो पहला उपदेश दिया था फर्स्ट, वो कहाँ पे दिया था? वो दिया था सारनाथ में। ठीक है, तो ये तीनों चारों क्वेश्चन याद रखना। और भगवान बुद्ध को कहा जाता है लाइट ऑफ एशिया, ये भी याद रखना। Next question number 7, what was the main objective of the Arabs attack on India? Bharat पर अरबवासी थे जो, उनका आक्रमण करने का मुख्य उद्देश्य क्या था ये पूछा है। ऑप्शन है धन लूटना, ऑप्शन बी इस्लाम धर्म का प्रचार प्रसार करना, या ऑप्शन सी ए और बी दोनों, या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो अरबवासियों का जो मुख्य कारण था वो था धन लूटना और इस्लाम धर्म का प्रचार प्रसार करना, इनका जो है मुख्य उद्देश्य था। तो ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे। ठीक है, I hope ये क्वेश्चन भी आपको समझ में आया होगा। Next question number 8, what was used for irrigation during the Gupta period?
गुप्त काल में सिंचाई के लिए किसका प्रयोग किया जाता था? ऑप्शन से ऑप्शन ए ढुलाई, ऑप्शन बी रहट, ऑप्शन सी सुकना या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो देखिए गुप्त काल में जो सिंचाई के लिए उपयोग किया जाता था वो क्या जाता था आपका ऑप्शन बी करेक्ट यहाँ पे रहट का। ठीक है, रहट का यूज किया जाता था, ये एक घंटी यंत्र होता था, ठीक है, सिंचाई के लिए। <clears throat> दूसरा एक और क्वेश्चन पूछते हैं यहाँ पे, जो गुप्त काल की जो दीनार वो थी, मुद्रा थी, वो कौन सी थी? तो वो थी आपकी दीनार। ये दोनों फैक्ट आपको याद होने चाहिए, ठीक है। Next question number 9, which part of the body does rabies affect? Rabies जो होता है वो जो है भारत के जो हमारे अंग होता है बॉडी का, वो किस अंग को प्रभावित करता है सबसे ज्यादा? तो ये करता है आपका ऑप्शन है तंत्रिका तंत्र, ऑप्शन बी मस्तिष्क, ऑप्शन सी लीवर या ऑप्शन डी दिल। तो रेबीज जो सबसे ज्यादा अफेक्ट करता है हमारे बॉडी को वो करता है आपका नर्वस सिस्टम को। ऑप्शन ए करेक्ट है यहाँ पे, तंत्रिका तंत्र को, ठीक है, याद रखना है। और रेबीज होता है आपके कुत्ते के काटने से, ठीक है, जिसमें जो पीड़ित होता है वो जीभ निकालने लगता है, ठीक है। Next question number 10, what is a pacemaker? जो पेस मेकर है वो क्या है यह पूछा है। ऑप्शन है ऑप्शन ए खेलने का बोर्ड, ऑप्शन बी मानव अंग, ऑप्शन सी हृदय की धड़कनों को सामान्य करने हेतु यंत्र, या ऑप्शन डी कैंसर की मशीन। तो पेसमेकर क्या होता है? तो जब आपको हार्ट अटैक जैसी या फिर आपका हार्ट बीट बढ़ने लग जाती है तो उस कंडीशन में उस आपके हार्ट को जो है नॉर्मलाइज करने के लिए जो है पेसमेकर का यूज किया जाता है। तो ऑप्शन सी जो है यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, हृदय की धड़कनों को सामान्य करने हेतु यंत्र, ठीक है। Next question number 11, the absorption of ink by blotting paper is involved in. Blotting paper द्वारा स्याही के सोखने में शामिल है, क्या है? ऑप्शन है ऑप्शन ए स्याही की शांतता, ऑप्शन बी कोशिकीय अभिक्रिया परिघटना, ऑप्शन सी ब्लॉटिंग से होकर स्याही का विसरण, या ऑप्शन डी साइफन क्रिया। तो इसका जो सही आंसर होना चाहिए, ब्लॉटिंग पेपर द्वारा स्याही के सोखने में शामिल है, क्या है शामिल? वो है आपकी कोशिकीय अभिक्रिया परिघटना, ऑप्शन बी करेक्ट है यहाँ पे, ठीक है। तो सेलुलर रिएक्शन होती है आपकी, वही होती है ब्लॉटिंग पेपर द्वारा स्याही सोखने के लिए, इसलिए आपका ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे। Next Option question number 12, why do swimmers find it easier to swim in the sea than in the river? तैराक को नदी के मुकाबले समुद्र में तैरना इतना आसान क्यों लगता है, यह पूछा है। ऑप्शन है, ऑप्शन ए समुद्र के पानी में कम संदूषण होना, ऑप्शन बी समुद्र की तरंगे तैराक को तैरने में सहायक होती हैं इसलिए, ऑप्शन सी समुद्र के पानी का जो घनत्व होता है पानी का, ठीक है, पानी के जो नदी के पानी होता है उससे अधिक होता है इसलिए, या ऑप्शन डी समुद्र के पानी का आयतन अधिक होता है इसलिए। तो इसका जो सही रीजन होगा वो होगा आपका ऑप्शन सी करेक्ट। ठीक है, समुद्र का जो पानी का घनत्व होता है, डेंसिटी होती है, वो नदी के पानी के जो डेंसिटी होती है उससे अधिक होती है, ज़्यादा होती है। ठीक है, इस वजह से ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। पर जो तैराक होता है उसे तैरने में आसानी होती है। ठीक है, next question number 13, what can happen to the boy when a person is standing at a railway station opposite to the direction from which the train is coming and the speed of the train is very fast? जब कोई व्यक्ति रेलवे स्टेशन पर जिस ओर से गाड़ी आ रही है उसी की विरोधी दिशा में खड़ा है और गाड़ी की गति बहुत तेज हो तथा तो लड़के के साथ क्या होगा ये पूछा है। ऑप्शन है समान स्थिति में रहेगा, will be in the same position, बैठ जाएगा, will sit, option C गाड़ी से दूर हो जाएगा, will get away from the car, option D गाड़ी की ओर खींचेगा। तो इसका जो सही आंसर है वो होगा आपका ऑप्शन डी करेक्ट। जब भी ट्रेन आती है उसके पास कोई व्यक्ति खड़ा होता है तो ट्रेन जो है उसे अपनी ओर खींचती है। ठीक है, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे। Next question number 14, the cause of injury to a person by stumbling stone is. पत्थर को ठोकर मारने से व्यक्ति को चोट लगने का जो कारण है वो क्या है? ऑप्शन है जड़त्व, ऑप्शन बी क्षमता, ऑप्शन सी प्रतिक्रिया, या ऑप्शन डी संवेग। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका रिएक्शन। ठीक है, प्रतिक्रिया, ऑप्शन सी सही यहाँ पे, क्योंकि वो जो पत्थर होता है वो भी ऑपोजिट साइड में, ठीक है, जैसे पत्थर में जैसे लात मारता है कोई व्यक्ति तो वो प्रतिक्रिया करता है उसके लिए जो उसने लात मारी है उस पर। ठीक है, तो ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। Next question number 15, what is the product of mass and velocity? द्रव्यमान और वेग का गुणनफल क्या होता है यह पूछा है। ऑप्शन है संवेग, ऑप्शन बी बल, ऑप्शन सी दाब, या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो मास इंटू वेलोसिटी क्या होती है? तो ये होती है आपकी पी, यानी क्या होता है मोमेंटम। ऑप्शन ए करेक्ट है यहाँ पे। ठीक है, next क्वेश्चन नंबर 16, तापमान का एसआई मात्रक क्या है? तो तापमान का जो एसआई मात्रक होता है वो होता है केल्विन। ऑप्शन बी करेक्ट है यहाँ पे। Next question number 17, what should be the ideal temperature in the fridge to keep the food fresh? मतलब फ्रिज में भोजन अगर ताज़ा रखना हो आपको तो इसके लिए आदर्श तापमान क्या होना चाहिए, यह पूछा है। तो इसके लिए जो तापमान होना चाहिए भोजन चाहिए 4 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा option A correct. Next question number 18, who invented dynamite? Dynamite का जो आविष्कार किया था वो किसने किया था? तो डायनामाइट का आविष्कार किया था अल्फ्रेड नोबेल ने, ठीक है। इन्हीं की याद में जो है नोबेल पुरस्कार दिया जाता है, ठीक है, ये भी याद रखना। ऑप्शन सी करेक्ट है यहाँ पे। Next question number 19, which of the following is the main source of energy and the light received from the sun and the stars? सूर्य और तारों से प्राप्त ऊर्जा एवं प्रकाश का मुख्य स्रोत क्या है? तो सूर्य और तारों में जो प्राप्त ऊर्जा का जो स्रोत है, मुख्य स्रोत है, वो है आपका न्यूक्लियर फ्यूजन होता है, न्यूक्लियर फ्यूजन, ठीक है। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा पे, नाभिकीय संलयन, ठीक है। Next question number 20, who among the following gave the theory of relativity? जो सापेक्षता का सिद्धांत दिया था वो किसने दिया था, यह पूछा है। तो सापेक्षता का सिद्धांत दिया था आइंस्टीन ने, ठीक है, जिसमें उसने बताया था कि जो पृथ्वी पर जितने भी चीजें हैं वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करती हैं एक दूसरे की तरफ, ठीक है। तो इसके लिए जो ऑप्शन हो जाएगा सही वो हो जाएगा ऑप्शन बी करेक्ट। नेक्स्ट, दूरी मापने की सबसे बड़ी क्या इकाई क्या है? What is the biggest unit of measurement of distance? तो सबसे बड़ी होती है पारसेक, ठीक है, पारसेक होती है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। और एक पारसेक आपकी जो बराबर होती है वो होती है 3.26 प्रकाश वर्ष के, ठीक है, लाइट ईयर की। आप तो याद रखना ये चीज भी, ठीक है। Next question number 22, when the barometer reading drops suddenly which of the following is likely? मतलब जब बैरोमीटर का पाठ्यांक एकाएक नीचे गिरता है तो निम्न में से कौन सी संभावना होती है? तो देखिए, जब भी पाठ्यांक बैरोमीटर का जब नीचे गिरता है जल्दी से तो इसका रीजन होता है कि वहां पे आंधी होने वाली है, आंधी आएगी, ठीक है। अगर वो धीरे धीरे गिरता है, ठीक है, धीरे धीरे गिरता है तो इसका मतलब होता है कि बारिश होगी, ठीक है, बारिश होने वाली है, ठीक है। और अगर वो ऊपर जाए तो इसका मतलब है कि मौसम जो साफ रहेगा। तो इसका जो क्वेश्चन का सही आंसर है वो होगा आपका option A correct.
ठीक है, next question number 23, who first calculated the speed of light? प्रकाश के वेग की गणना सबसे पहले निम्न में से किसने की थी? तो सबसे पहले प्रकाश के वेग की गणना की थी रोमन ने। ठीक है, तो इनमें से ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे। फंक ने तो विटामिन की खोज की थी और बेकरोल ने जो थी अल्फा किरण की जो है खोज की थी, आइंस्टीन ने की थी, सापेक्षता का सिद्धांत दिया था। Next question number 24, on heating an object its molecules, मतलब वस्तु को गर्म करने पर उसके अणुओं में क्या होता है ये पूछा है। तो ऑप्शन से चाल बढ़ जाएगी, ऑप्शन बी ऊर्जा कम हो जाएगी, ऑप्शन सी भार बढ़ जाएगा या ऑप्शन डी भार घट जाएगा। तो वस्तु को गर्म करने पर उसके अणुओं की जो होगी उसकी जो चाल जो है स्पीड जो होती है वो इंक्रीज हो जाती है। ठीक है, तो ऑप्शन ए करेक्ट है यहाँ पे। ठीक है, next question number 25, who invented the pressure cooker? जो प्रेशर कुकर है इसका आविष्कार किसने किया था? ऑप्शन है option A Dunlap, option B Fleming, option C Denis Papin, option D Hicky. तो प्रेशर कुकर की खोज की थी, आविष्कार किया था, ये किया था डेनिस पेपिन ने। ऑप्शन सी करेक्ट है यहाँ पे। फ्लेमिंग ने तो जो पेनिसिलिन की खोज की थी, ठीक है, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 26, और यहाँ से मैथ के क्वेश्चन स्टार्ट है। ठीक है, तो पूछ रहा है क्वेश्चन में find the LCM of 60, 75 and 105। इनका जो है आपको लघुत्तम निकालना है। तो लघुत्तम तो इजी होता है निकालना, कैसे निकालते हैं तीनों को लिख लेंगे हम एक बार। ठीक है, अभी से भाग करते जाना है। ठीक है, इन्हें सॉल्व करना है तो 15 से करते हैं क्योंकि 15 कॉमन है ना सभी में, तो डायरेक्ट कर लेते हैं। 15 चौका 60, 15 5 75, 15 7 105। ठीक है, अभी तो कुछ कटेगा भी नहीं तो इन्हें ऐसे ही रहने देते हैं, तो इनकी मल्टीप्लाई कर लेते हैं। 15 चौका 60, 60 पंजे 300, 300 सत्ते 2100। ठीक है, तो 2100 इसका जो है एलसीएम होगा, ऑप्शन डी करेक्ट है यहाँ पे। Okay, next question number 27, the surface area of a sphere is 616 square centimetre, then find the volume of the sphere. देखिए गोले का जो पृष्ठ क्षेत्रफल होता है वो होता है आपका 4 पाई are square. ठीक है, तो 4 पाई are square होता है तो 4 पाई क्या होता है 22/7। ठीक है, आर स्क्वायर क्योंकि त्रिज्या दी हुई नहीं है हमें, और ये बराबर दिया हुआ आपको 616 के। ठीक है, तो देखिए यहाँ से आर की वैल्यू आ जाएगी आपकी, यहाँ से सॉल्व करोगे तो तो 22 से जब इसे काटोगे, 11 से काट लेते हैं, 11 दूनी 11 पंजे 55, 11 छह 66, ठीक है, ये 4 दूनी 8 हो जाएगा, 8 से 7 पर कटेगा ये, ठीक है। तो are square जो हो जाएगा वो हो जाएगा, ये 7 ऊपर जाएगा ना, तो 7 इंटू 7 हो जाएगा यहाँ पे, और आर की वैल्यू यहाँ से सीधी सीधी यानी 7 आ जाएगी, ठीक है, ठीक है। अभी आपको आयतन निकालना पड़ेगा। आयतन का जो फॉर्मूला होता है वो होता है 4/3 पाई आर की क्यूब, ठीक है। तो त्रिज्या आपके पास आ ही गई है, सिर्फ आपको फॉर्मूला अप्लाई करना है। अगर आपको फॉर्मूला आता है इसका आयतन का तो आप कर पाओगे। त्रिज्या तो आपके पास 7 सेंटीमीटर आ ही गई है, ठीक है। इसे मिटा देता हूँ, यहाँ पे कर देता हूँ आप लोगों के लिए। तो 4/3 पाई आर की पावर 3, तो और आर की पावर 3 क्या होगी, 7 की पावर 3, ठीक है, 7 इंटू 7 इंटू 7, इसे सॉल्व करना और आपका सीधे सीधे आंसर आएगा। 7 से 7 काट दो इसे, ठीक है, ठीक है। अभी आगे देखिए, ये हो जाएगा 7 7 49, ये हो जाएगा 49 मल्टीप्लाई 22 चौक 88, ठीक है, बट्टे में आएगा 3, क्योंकि 3 कटा नहीं है ना ये। अगर आप ऑप्शन से देखो इस क्वेश्चन को, इतना ही देखो तो बट्टे में देखो 3 आना चाहिए, तो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे, वैसे भी उस हिसाब से देखें तो। और मैंने ये क्यों लगाया, क्योंकि देखिए आप ये भी कह सकते थे, हो सकता था कि पूरा कट जाए, ठीक है, क्या पता 3 से कट जाए। 3 से इसलिए नहीं कटेगा क्योंकि अगर इनका प्राइम नंबर देखें दोनों का तो वो 3 से डिविजिबल नहीं है, इस वजह से मैंने ये आंसर टिक किया है, ठीक है। इतना भी देखकर आप आंसर जो है टिक कर सकते हो, अदरवाइज इसे सॉल्व कर लो। तो सॉल्व करते हैं, तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा अभी आपको। 9 8 72, ठीक है, ऐसे लगी 7, ठीक है, 9 8 72, 8 चौक 32, 32 और 72 होते हैं आपके 104, 104 और 7 111, ठीक है, हासिल लगी 11, 4 8 32, 32 और 11 43। तो तब भी देखो यही आ रहा है बटे में 3, ठीक है, और ये कटेगा नहीं इससे, ठीक है। तो इस वजह से मैंने आपको पहले ही बताया था कि जो है प्राइम नंबर नहीं है, प्राइम नंबर जो है इसका वो 3 से डिविजिबल नहीं है, इस वजह से ये कटेगा नहीं और इसका सही आंसर यही हो जाएगा, ठीक है, ठीक है। Next question number 28, a train covers a distance of 240 kilometre at a certain speed. If the train reduces its speed by 8 km per hour, it takes 1 hour more than find the speed of the train in kilometer per hour.
एक ट्रेन 240 किलोमीटर की दूरी एक निश्चित गति से तय करती है। यदि रेलगाड़ी अपनी गति 8 किलोमीटर प्रति घंटे कम कर देती है तो उसे 1 घंटा अधिक लगता है। तो ज्ञात कीजिए रेलगाड़ी की गति क्या रही होगी, बताइए। तो कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को, ध्यान से समझने की कोशिश करना, ठीक है। तो क्वेश्चन को लगा देता हूँ पहले मैं साइड में थोड़ा सा। देखिए क्या कह रहा है, पहले जो व्यक्ति था ना 240 किलोमीटर की जो दूरी थी, ठीक है, वो किसी निश्चित दूरी से गति से जो है तय कर रहा था। तो हमें पता नहीं है, तो उसे हम मान लेते हैं, स्पीड को मान लेते हैं x, ठीक है, ठीक है। लेकिन कह रहा है यदि वह अपनी स्पीड जो है 8 किलोमीटर प्रति घंटे कम कर दे, मतलब जो पहले स्पीड x थी अगर उसे वो कम कर दे तो उसे 1 घंटा ज़्यादा लगता है, ठीक है, 1 घंटा ज़्यादा लगेगा यहाँ पे। अगर स्पीड को 8 घंटे प्रति जो है किलोमीटर प्रति घंटे कम कर दे तो, ठीक है, क्योंकि यह भी टाइम यहाँ से इसे भाग दोगे तब भी टाइम ही आएगा, यहाँ से भाग दोगे टाइम ही आएगा, और आपका आंसर जो है टाइम में ही दिया हुआ है यहाँ पे, ठीक है। तो अब सीधा सीधा आपको जो है इसे सॉल्व करना है और आपका सीधे सीधे आंसर आएगा। तो इसे सॉल्व करो तो इन दोनों का एलसीएम लो, दोनों का, तो एलसीएम आएगा x minus 8 into x, ठीक है, और ये हो जाएगा ऊपर जाएगा 240 इंटू एक्स, ठीक है, और ये ऊपर जाएगा तो ये हो जाएगा कट के 240 x minus 8 से मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी, बराबर है 1 के। अब इसे सॉल्व करो, ठीक है, अब इसे सॉल्व करते हैं आगे, तो ये हो जाएगा 240 x 240 x, और ये इसे मल्टीप्लाई करो तो 24 अट्ठे होते हैं आपके 192, तो एक जीरो है तो 100 एक जीरो और ज़्यादा लगा देंगे तो प्लस में हो जाएगा 1920, ठीक है, बट्टे में क्या है आपका ये x minus 8 into x बराबर क्या है 1 के, ठीक है। घबराना मत, मैं आपको दूसरा तरीका भी बताऊंगा इसको करने का, लेकिन ये बेसिक है, आपको बेसिक भी जरूर आना चाहिए, ठीक है। तो इसे सॉल्व करिए। अब इसे सॉल्व करोगे तो ये तो कट ही जाएगा क्योंकि प्लस माइनस में है, ठीक है, और ये ऊपर जाएगा तो इसे मल्टीप्लाई कर लोगे तो आएगा x² minus 8x, और ये प्लस में है, ठीक है, ये ऊपर इधर जाएगा तो माइनस में हो जाएगा तो 1920 हो जाएगा, ठीक है, बराबर में 0। अब इसे सॉल्व करना है, बस आपको एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई है, इसे सॉल्व करना है, ठीक है। तो क्या लेना पड़ेगा कि गुना जो मल्टीप्लाई करने पर तो ये आए और ऐड करने या फिर सब्सट्रैक्ट करने पर ये आए, ठीक है। तो आप कोई दो वैल्यू लोगे और जिसमें से जो है जो एक संख्या होगी वो माइनस में होगी, क्योंकि यहाँ पे मल्टीप्लाई में देखो यहाँ पे माइनस का निशान आ रहा है, ठीक है, और यहाँ पे भी जो माइनस का निशान आ रहा है, और यहाँ से ये भी दिख रहा है जो बड़ी संख्या होगी उसमें माइनस होगा, बड़ी संख्या जो होगी वो माइनस में होगी, क्योंकि जब ही जब उनको घटाओगे तभी तो वो माइनस साइन जो आएगा, है ना, क्योंकि बड़ी संख्या में जब जैसे -5 और +4 है तो यहाँ पे घटाएंगे तो 1 आता है, लेकिन कौन सा साइन आता है, ये आता है बड़ी वाली का साइन, तो 1 आएगा। ठीक है, तो ऐसे ही जो बड़े वाला संख्या होगी उसमें जो है माइनस का साइन आता है। तो हम संख्या अगर मैं सोचूं तो पहली जो संख्या आएगी वो आएगी 48 और 40। मुझे दिख गया क्योंकि मैंने अभी 24 से ही मल्टीप्लाई की थी, इसलिए मुझे दिख गया है। ठीक है, तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो यही आएगा, और जब घटाओगे या ऐड करोगे तो यही आएगा, लेकिन जो बड़ी संख्या होगी वो माइनस में होगी, छोटी संख्या होगी वो प्लस में होगी। ठीक है, लेकिन जब x का साइन, x की वैल्यू निकालते हैं तो जो माइनस वाली जो वैल्यू होती है, ठीक है, वो चेंज हो जाती है प्लस में। ठीक है, तो 48 ही इसका सही आंसर हो जाएगा, और जो माइनस वाली जो प्लस वाली जो संख्या होती है वो हो जाती है माइनस में, तो माइनस की संख्या को हम लेते नहीं है। ठीक है, तो x की वैल्यू जो होगी वो होगी आपकी 48 किलोमीटर प्रति घंटे, उसकी इनिशियल जो है स्पीड होनी चाहिए थी। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे। ठीक है, ये तो हो गया इसका बेसिक तरीका, और मैं आपको दूसरा तरीका बताता हूँ इसको करने का। तो पहले मैं इसको रफ कर देता हूँ क्वेश्चन को, यहीं से कर देता हूँ। ठीक है, इसको यहाँ से रफ कर देता हूँ, बस इतना सही। तो देखिए आप इसे क्वेश्चन को ऑप्शन से भी कर सकते थे, आप ऑप्शन में एक एक वैल्यू उठा लेते हैं यहाँ से करके, ठीक है, इनमें से कोई सी वैल्यू उठा लेते और यहाँ पे पुट कर देते। अगर आप यहाँ 48 रखते हो x की जगह पे और यहाँ पे 48 माइनस 8 करोगे तो यहाँ पे हो जाएगा 40। ठीक है, ये हो जाएगा, इसे भाग दोगे तो 6 हो जाएगा, और इसे भाग दोगे इससे -5 हो जाएगा। ठीक है, अब भी देखो इनका जो अंतर है वो एक ही आ रहा है। ठीक है, इसका मतलब 48 इसका सही आंसर है। अगर आप 75 लेते तो वो कटता नहीं, 60 लोगे तो 60 से कट जाएगा, लेकिन जब माइनस में करोगे तो पॉइंट में आ जाएगा, फिर भी नहीं कटेगा। 26 लोगे तब भी नहीं कटेगा। ठीक है, तो मैंने इसलिए सीधी 48 ली थी। ठीक है, ऑप्शन से भी कर सकते हो इस क्वेश्चन को। Next question number 29, the average age of 25 students in a class is 50 years. ठीक है, due to the arrival of a new student the age increases by 1 year. जो एवरेज है वो बढ़ जाना है एक साल। Then find the age of the new student. एक कक्षा में 25 विद्यार्थियों का औसत 50 वर्ष है, ठीक है, 50 साल है।
देखिए क्या कहना चाह रहा हूँ, 25 जो विद्यार्थी है ना उनका जो औसत है वो 50 वर्ष है, ठीक है। यहाँ पे कह रहा है एक नई विद्यार्थी आ जाने के कारण, मतलब एक नया विद्यार्थी यहाँ पे आ जाता है और तो अब कितनी संख्या हो जाएगी, हो जाएगी 26, ठीक है, ठीक है। और औसत जो है एक वर्ष बढ़ जाता है, यहाँ पे देखो तो औसत भी एक बढ़ जाता है, मतलब एक प्लस हो जाएगा औसत भी, यानी 51 हो जाएगा, ठीक है। तो ज्ञात कीजिए कि नए विद्यार्थी की आयु क्या रही होगी, ठीक है। तो देखिए आप कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को, सिंपली आपने करना क्या है, ये तो है एवरेज और ये भी एवरेज है, तो इनका सम कर लेते हैं। तो 25 से मल्टीप्लाई कर दो इसको और 26 से मल्टीप्लाई कर दो इसको, तो ये हो जाएगा आपको 25 पंजे 125 यानी 1250, ठीक है। इसे मल्टीप्लाई करो, 26 एकम 26, 6 हासिल लगी 2, 26 पंजे 130, 130 यानी 132, ठीक है। अभी 1326 में से जब 1250 को घटाओगे तो ये जो अंतर आएगा वो आएगा जो व्यक्ति आया था, पहले तो इतने थे सम, जब वो व्यक्ति आया तभी तो इतना आया है ना वो सम, ठीक है। इन दोनों का डिफरेंस करो तो हो जाएगा 6 और हो जाएगा 7, ठीक है। मतलब 76 वर्ष है उस व्यक्ति विद्यार्थी की आयु, ठीक है, जो नया आया था। तो ऑप्शन में देखते हैं, ऑप्शन बी करेक्ट है यहाँ पे, ठीक है। ये मत कहना कि स्कूल में इतने बड़े बड़े बच्चे भी पढ़ते हैं क्या, तो ऐसा नहीं है, मैंने क्वेश्चन फिक्स करने के लिए ऐसी वैल्यू ली थी, ठीक है। कुछ भी मान लो आप, लेकिन आंसर यही होगा, ठीक है। Next question number 30, how many times does 6 appear from 1 to 6 1 to 100? 1 से 100 तक कितनी बार 6 आता है यह पूछा है। तो देखिए कैसे गिनेंगे, तो एक एक करके ही काउंट करना पड़ेगा। तो देखिए पहले 6 आता है, ठीक है, फिर आता है 16, फिर आता है 26, फिर आता है क्या 36, फिर 46, फिर 56, फिर 66, फिर 76, 86 और 96। जब ऐसे जाते हैं तो ये वैल्यूज आती हैं। तो टोटल कितनी है, कितने 6 हैं इसमें, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11। मतलब जब ऐसे जाते हैं तो 11 वैल्यूज आ रही है 6 की, ठीक है। तो इसे डायरेक्ट ही लिख लेते हैं, ठीक है, इसे मिटा करके, ताकि स्पेस बचे क्वेश्चन को देखने के लिए। तो ऐसे जाते हैं तो आ रही है कितनी, 11 वैल्यूज आ रही हैं, ठीक है, ऐसे जाते हैं। तो अभी देखिए आपको 60 वाली लाइन भी दिख नजर में आएगी, तो वो हो जाते हैं आपके <clears throat> 8 वो हो जाते हैं, ठीक है। जब ऐसे काउंट करते हो 60 वाली लाइन में 61 से और 69 तक, तो 8 वो हो जाएंगे आपके, प्लस एक 60 वाला भी होता है ना, 60 ये वाला भी होता है, तो इसको भी ऐड कर लेंगे इसमें, एक ही हो जाएगा। तो ये हो जाएगा 11 और 8 19, 19 और 1 20। ऑप्शन बी करेक्ट है यहाँ पे। ओके, I hope आपको क्वेश्चन समझ में आया होगा, बस काउंट करना था, इसमें कुछ था नहीं। Next question number 35, 2.5 is what percent of 50। जो 2.5 है वो मतलब 2.5 है वो 50 कितना प्रतिशत है। तो देखिए कैसे निकालते हैं, जो 2.5 है मतलब 2.5 है 50 का कितना प्रतिशत है, प्रतिशत में निकालने के लिए मल्टीप्लाई करना होता है 100 से, तो पॉइंट कट के नीचे आ जाएगा 0 हो जाएगी, 0 से 0 ये 5 पर कटेगा, मतलब 5% है, ठीक है। तो ऑप्शन डी करेक्ट है यहाँ पे। Next question number 32, the number of members in a community is 1000। The population increases by 4% in the first year, by 20% in the second year, by 25% in third year, then what will be the population at the end of 3 years? मतलब एक समुदाय में सदस्यों की संख्या जो थी वो है 1000। पहले साल जो है 4% बढ़ती है, ठीक है, दूसरे साल 20% बढ़ती है, तीसरे साल 25% बढ़ती है, तो 3 साल के अंत में जो है बढ़कर कितनी हो जाएगी यह पूछा है, ठीक है। तो देखिए कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को, ध्यान से समझने की कोशिश करना, रेशो से करेंगे हम इस क्वेश्चन को, क्योंकि मोस्टली बच्चों को रेशो से ही करना आता है इस टाइप के क्वेश्चन को। तो 4% की जो फ्रैक्शन वैल्यू होती है वो होती है 1/25, मतलब पहले 25 थी, अब एक बढ़ जाएगा नहीं, 25 से 26 हो जाएगी हम मान लेते हैं, ठीक है, पहले साल, ठीक है। दूसरे साल जो है 20% बढ़ती है, मतलब 20% देखिए यहाँ पे 20% जो फ्रैक्शन वैल्यू होती है वो होती है 1/5, मतलब 5 से 1 बढ़ जाएगी 6 हो जाएगी, 5 से बढ़ के 1 हो जाएगी यानी 6 हो जाएगी, ठीक है, ठीक है। ऐसे ही यहाँ पे देखिए फिर बढ़ा रहा है 25%, 25% की जो फ्रैक्शन वैल्यू होती है वो होती है 1/4, ठीक है, मतलब 4 से बढ़ के 1 बढ़ जाएगी यानी 5 हो जाएगी, 4 से 5 हो जाएगी, ठीक है। बस आपको इसका मल्टीप्लाई करना है और इसे सॉल्व करना है, ठीक है। इसको लगा देता हूँ साइड में। अब देखो इनको मल्टीप्लाई कर लो, हो जाएगा 5 चौक 20, 20 की जब 50 से मल्टीप्लाई करोगे तो हो जाएगा 500, ठीक है, ठीक है। 6 पंजे 30 और 30 की जब 26 से मल्टीप्लाई करोगे तो हो जाएगा 780, ठीक है, ठीक है। तो देखिए जो स्टार्टिंग में वैल्यू थी वो कितनी थी, संख्या सदस्यों की वो थी 1000, यहाँ पे देखो है ना, तो 1000 थी, मतलब 500 की यूनिट की जो वैल्यू है ना वो 1000 के बराबर है। ठीक है, तो 780 की वैल्यू निकालनी है आपको कितनी है, तो ये कितना गुना है, ये 2 गुना है, तो इसका भी 2 गुना आपका सीधा सीधा आंसर आ जाएगा 0 16 7 14 1 15, यानी 1560 इसके लिए सही सही आंसर होना चाहिए। ऑप्शन सी करेक्ट है यहाँ पे। ठीक है, कुछ भी नहीं था, आपको बस परसेंटेज से और रेशो से खेलना आना चाहिए, और सभी को ये आता भी होगा, कहीं से भी पढ़े हो चाहे आप। ठीक है, next question number 33, a certain sum of money becomes rupees 1080 in 2 years at a certain rate of simple interest per annum and becomes 1160 in 4 years, then what will be the rate of simple interest? कोई धनराशि 2 साल में जो है एक निश्चित साधारण ब्याज की दर से 1080 रुपये हो जाती है, 4 साल में यह 1160 रुपये हो जाती है, तो ज्ञात कीजिए दर क्या रही होगी, यह पूछा है। तो देखिए आपको मैंने पिछले जो सेट करवाया था उसमें भी बताया था कि जो साधारण ब्याज होता है ना वो हर साल बराबर बराबर होता है, तो एक्चुअली मिश्रधन होता है जो चेंज हो रहा है यहाँ पे। मतलब देखो मैं बताता हूँ आपको, ये 2 साल का जो मिश्रधन है, 2 साल का जो मिश्रधन है वो कितना है 1080, लेकिन 4 साल में यह मिश्रधन हो जा रहा है कितना, कितना हो जा रहा है 1160। मतलब ओवरऑल जो चेंजेस हो रहे हैं ना वो क्या है, वो ओवरऑल चेंजेस देखा जाए तो साधारण ब्याज का ही चेंज हो रहा है यहाँ पे, है ना। तो इन दोनों को घटा लो तो ये आएगा 80। ठीक है, तो 2 साल का जो SI आएगा ये जो है आएगा जो ये आपका ब्याज है, साधारण ब्याज है ये। ठीक है, आप इसे कुछ मिश्रधन मत समझ लेना, क्योंकि मिश्रधन ही क्यों नहीं आ रहा है, क्योंकि जो चेंजेस आ रहे हैं ना वो सिर्फ साधारण ब्याज की वजह से ही आ रहे हैं, जो बढ़ रहा है ना ये सिर्फ साधारण ब्याज की वजह से ही आ रहे हैं। ठीक है, ठीक है, तो 2 साल का जो ब्याज आया है आपके पास वो आया है 80 रुपये। ठीक है, यहाँ तक सभी को समझ में आ गया होगा, बस अब समझने की कोशिश करना। ठीक है, 2 साल का जो मिश्र धन था वो था 1080 और ब्याज आ गया आपके पास 80 रुपये। ठीक है, तो आपको पता होना चाहिए कि जो मूलधन और साधारण ब्याज जो जब ऐड करते हैं दोनों को, मतलब मूलधन जमा ब्याज जो होता है, साधारण ब्याज जो होता है, इन दोनों को जब ऐड करते हैं तो मिश्र धन ही तो बनता है ना वो, तो यही है बस। ठीक है, तो अब यहाँ से अगर इन दोनों को घटा दोगे तो आपके पास जो है मूलधन आ जाएगा। मूलधन कितना आया है आपके पास, ये आएगा 1000 रुपये। कितने टाइम के लिए, 2 साल के लिए, ब्याज कितना आया 80 रुपये, ठीक है। ये है आपका SI। अब आप सीधा सीधे साधारण ब्याज का फॉर्मूला लगा के जो है दर ही तो निकालनी है अब आपको, ठीक है। तो यहाँ से 1000 टाइम कितना है 2 साल, दर क्या है वो तो निकालनी है हमको, बटे में 100 बराबर किसके 80 रुपये के, ठीक है। बस इसे सॉल्व कर लो, 2 0 से 2 0 काट दो, 1 0 से 1 0 काट दो, यहाँ पे 2 है तो 2 से काट दो इसे 4 पर, मतलब दर जो आई है वो आई है 4%। तो और यही है आपका सीधा सीधे आंसर। तो देखते हैं ऑप्शन में, तो ऑप्शन इसका जो है ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। I hope आपको ये क्वेश्चन भी समझ में आया होगा, चाहे आप कहीं से भी पढ़े हो ये क्वेश्चन आपको जरूर कराया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 34, ध्यान से समझने की कोशिश करना। कहता है 34, क्वेश्चन नंबर 34 है, ठीक है। Rupees 1980 rupees is divided among the three persons A, B and C, where A's income is twice that of B and thrice that of C. Then find the difference of highest and lowest income. 1980 रुपए की धनराशि को तीन व्यक्तियों में A, B और C में बांटा गया है, ठीक है। A की आय B की 2 गुनी है, ठीक है। मतलब अभी समझाता हूं मैं आपको, तीन व्यक्ति हैं वैसे भी यहाँ पे देख लीजिए, A, B और C है, ठीक है। कहता है जो व्यक्ति A है ना उसकी आय B की 2 गुनी, मतलब A की अगर B की अगर हम 1 माने तो B की जो है 2 गुनी यानी 2 हो जाएगी, ठीक है। और C से 3 गुनी है, मतलब ये जो है 2 जो है वो C से 3 गुनी है, ठीक है। मतलब इसे अगर हम माने तो ये 3 गुनी होनी चाहिए, ठीक है। तो 3 गुनी कैसे बनाएंगे, 3 से मल्टीप्लाई कर दो इसे यहाँ पे, ठीक है। अगर यहाँ से 3 से मल्टीप्लाई करिए, लेकिन ये तो 2 गुना हो जाएगा ना यहाँ पे, ऐसे समझ में नहीं आ रहा होगा, मैं दोबारा से बताता हूँ इस चीज़ को। रेशो से करो फिर इसे, अगर ऐसे समझ में नहीं आ रहा है तो रेशो से बताता हूँ इसको। जो रेशो आया पहले कंडीशन में ये आया, अभी कह रहा सी से जो है वो 3 गुना है, तो रेशो को इक्वल करना आना चाहिए फिर इसमें, ठीक है। इक्वल कर लो, यहाँ पे 2 से मल्टीप्लाई कर दो, यहाँ से 3 से मल्टीप्लाई कर दो, यहाँ से भी 3 से ही मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, यहाँ से 2 से किए तो यहाँ पे भी 2 से ही मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी। तो रेशो आएगा 2, 3 और 6 का, ठीक है, ठीक है। तो अब देखिए ये टोटल कितना आ रहा है इनका सम, ये आ रहा है 11 यूनिट, ठीक है। लेकिन 11 तो टोटल यहाँ पे यूनिट पर तो 11 दिया हुआ है, लेकिन आपको पूछा है क्या, इन दोनों का अंतर, मतलब 11 यूनिट की वैल्यू जो दी हुई है वो दी हुई है 1980 रुपये। तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी आएगी, 11 कम 11, 11 अट्ठे 88, 0, ठीक है। लेकिन इनका डिफरेंस पूछा है, जो सबसे बड़ी संख्या है और जो सबसे छोटी संख्या है उसका, तो सबसे बड़ी कितनी है 6 और सबसे छोटी कितनी है 2, तो इन दोनों का डिफरेंस कितना है 4 यूनिट, ठीक है। तो 4 यूनिट का आपसे जो है आंसर पूछा है, 4 यूनिट निकालनी है आपको और आपको सीधे सीधे आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो सिर्फ आपको 4 से मल्टीप्लाई कर देना है इसको, तो ये हो जाएगा 18 चौक 72 यानी 720, ठीक है। 720 इसका सही सही आंसर होना चाहिए, ऑप्शन बी करेक्ट है, ठीक है। एक बार दोबारा बता देता हूँ, देखिए पहले तो हमने रेशो को इक्वल किया जैसे जैसे बोला हमने, ठीक है। टोटल जो थी यूनिट में जो दी हुई है वो आई है 11, तो हमने 11 यूनिट को जो है 1980 के बराबर कर दिया, तो एक यूनिट की वैल्यू आई यहाँ से 180। लेकिन आपसे 4 यूनिट की वैल्यू पूछी थी, जो इनका डिफरेंस है सबसे बड़ी और सबसे छोटी का, तो हमने 720 यहाँ से सीधे सीधे आंसर आ जाएगा, ठीक है। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। Next question number 35, the difference between 20% of a certain number and 38% of the same number is 900, then what will be that number? एक निश्चित संख्या का 20% और उसी संख्या के 38% का अंतर 900 है, तो ज्ञात कीजिए वह संख्या क्या है। तो ये तो काफी इजी क्वेश्चन है। देखिए किसी संख्या का जो है 20%, ठीक है, और 38% जो है इनका डिफरेंस जो है आपको कितना दिया हुआ है, वो दिया हुआ आपको 900 रुपये, ठीक है। अगर हम परसेंटेज में देखें, यहाँ पे देखिए दोनों का डिफरेंस कितना है, वो है 18% है कि नहीं, मतलब 18% की वैल्यू जो है वो कितने के बराबर है, 900 की। 1% की वैल्यू कितनी आएगी, 50, ठीक है। लेकिन आपसे पूछिए वह संख्या कितनी है, तो वह संख्या कितनी होगी, वो अपने आप में 100% होती है, तो 100% की वैल्यू निकालनी है आपको, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपके पास 5000, ठीक है, 5000 रुपये इसका सही सही आंसर होगा, ऑप्शन डी करेक्ट है यहाँ पे, ठीक है, easy question. Next question number 36, what will be the difference between 90% of 1800 and 75% of 1600? 1800 रुपये का और 1800 रुपये का जो 90% है और 1600 का जो 75% है, उनका अंतर क्या है यह पूछा है। तो 1800 का जब 1800 का क्या 90% निकालोगे तो 90% निकालने के लिए बटे में 100 तथा इन दोनों का डिफरेंस जो है 1600 का भी 75% निकालोगे, 75% है तो बटे में 100 लगा दो, ठीक है। 0 से 0 काट दो, ठीक है, इसकी भी 0 से 0 काट दो। अब इसे सॉल्व करो, 98 होता है 162 आपके, ठीक है, एक 0 भी है तो 1662 हो 1620 हो जाएगा। इन दोनों की मल्टीप्लाई करो, 16 5 80, हासिल लगी 8, 16 7 112 और ये हो जाएगा 120, ठीक है। इन दोनों का डिफरेंस देखिए कितना आएगा, ये होगा आपका 420। तो 420 इनका जो है आंसर हो जाएगा, ऑप्शन बी करेक्ट है यहाँ पे 420, ठीक है। दोनों का डिफरेंस ही तो पूछा था हमने, सिर्फ सीधा सीधा डिफरेंस निकाला है इनका, ठीक है। Next question number 37, if x is equal to 14 then what will be the value of 7। इसकी वैल्यू पूछिए आपसे। अच्छा, x बराबर दी हुई है आपको और इसकी वैल्यू पूछी है, तो इजी क्वेश्चन है ये, तो इसमें सिर्फ वैल्यू रखना है x की जगह पर, तो यहाँ पे रखोगे तो ये हो जाएगा 14 7 98 घटा 14 3 42, ठीक है, ब्रैकेट बंद, बाहर दिया हुआ 4 आपको भाग में, तो इन दोनों का डिफरेंस करिए 6 5, ठीक है। तो 56 को 4 से भाग दोगे तो ये आएगा 4 1 4, 4 चौक 16, तो 14 इसका सही सही आंसर होना चाहिए, ऑप्शन डी करेक्ट है यहाँ पे, ठीक है। Next question number 38, what is the smallest possible number which when divided by 13 leaves a remainder of 8, when divided by 7 leaves remainder 6। वह छोटी से छोटी संख्या क्या है जिसे 13 से भाग देने पर 8 शेष बचता है और 7 से भाग देने पर जो है आपको 6 शेष बचता है। तो इसको कैसे करोगे, इसका जो सही और तरीका है वो करने का, वो ऑप्शन सही करने का है, ठीक है। इनमें से आप कोई भी वैल्यू उठा के देख लीजिए और दोनों से जो कंडीशन दी हुई है उसमें सेटिस्फाई करवा के देख लीजिए। अगर हम 56 लेते हैं, 56 लीजिए आप पहले, ठीक है। अगर हम इसे 13 से भाग देते हैं तो आपको 8 शेषफल बचना चाहिए, तो 13 चौका 52, ठीक है, 4 शेषफल बच रहा है, तो ये नहीं होगा, 56 नहीं हो सकता, ठीक है। तो इसे काट दो अब आप। अब दूसरा चेक करिए, और 34 को भी आप जो है 8 से भाग करके देखिए, हो जाएगा 13 से करना है ना, सॉरी, 13 दूनी 26, ठीक है, बचेगा कितना 8, तो ये बैठ रहा है, है ना, मतलब यहाँ पे 8 रिमाइंडर आ रहा है आपका। और दूसरी कंडीशन में सेटिस्फाई करके देखना पड़ेगा इसमें भी, तो 34 को आप 7 से भाग दो, 6 शेषफल बचना चाहिए, तो 7 चौक 28, 6 बच रहा है, मतलब इस कंडीशन में भी ये सेटिस्फाई कर जा रहा है, तो ऑप्शन बी करेक्ट है यहाँ पे।
ठीक है, next question number 39, find the least positive integer in which when 392 is multiplied by product is a perfect square. वह न्यूनतम धनात्मक पूर्णांक ज्ञात कीजिए जिसमें 392 को गुणा करने पर गुणनफल एक पूर्ण वर्ग बने। तो देखिए इसको करने का जो है मैं आपको सही प्रॉपर मेथड बता देता हूँ, बहुत सारे बच्चों को पता नहीं होता। तो देखिए आप एक काम क्या करें, अब जब इस तरह से करें इस क्वेश्चन को, 392 को ऐसे लिख लो और यहाँ से काटना भाग करना इसको शुरू कर दो। 2 से इसे भाग दो पहले, 2 एकम 2, 2 9 18, 2 6 12, ठीक है। दोबारा 2 से 2, 2 9 18, ठीक है, 2 8 16, ठीक है। अब दोबारा करके देखो इसे, इसे 2 7 से 2, 7 एकम 7, 7 चौक 28, फिर दोबारा 7 से 2, 7 दूनी 14, ठीक है। एक बार और 2, अब ये 2 से जाएगा, अब ये पूरा पूरा हो जाएगा यहाँ से। तो देखिए अब आपको करना क्या है, देखिए 2 को कैसे लिख सकते हैं आप, 2 की पावर 2 लिख सकते हैं, है ना, और 7, ये 2 7 है ना, तो 2 की पावर 7 2 लिख सकते हैं, 7 की पावर 2 लिख सकते हैं ऐसे, और 2 को लिखना पड़ेगा ऐसे ही, ठीक है। एक पूर्ण वर्ग बनाने के लिए, ठीक है, सभी का जो मल्टीप्लाई पावर में 2 होना चाहिए, आपको ये चेक करना पड़ेगा इसमें, इस क्वेश्चन में, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में अगर आप देखें तो सिर्फ इन दोनों का तो स्क्वायर बन रहा है, देखो 2 का भी स्क्वायर बन रहा है, 7 का भी स्क्वायर बन रहा है, लेकिन इस 2 का नहीं बन पा रहा है, तो मतलब एक 2 और होना चाहिए यहाँ पे ताकि ये पूर्ण वर्ग बन जाए, ठीक है। तभी तो 2 की पावर 2 होगा ना, मतलब 2 और ऐड करना पड़ेगा, 2 से मल्टीप्लाई और करनी पड़ेगी तब इसका पूर्ण वर्ग बनेगा। तो ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे देखिए, ठीक है। I hope ये क्वेश्चन भी आपको समझ में आ गया होगा, इजी क्वेश्चन था बट कंसेप्ट आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 40, यदि 5 व्यक्ति मिलकर 5 घंटे में 5 चटाई बना सकते हैं तो ज्ञात कीजिए 10 व्यक्ति 10 घंटे में कितनी चटाइयाँ बना सकते हैं। तो देखिए क्या कह रहा है, 5 व्यक्ति जो है 5 घंटे काम करते हुए कितनी 5 चटाइयाँ बना सकते हैं, ठीक है। तो 10 व्यक्ति जो है 10 घंटे काम करते हुए कितनी चटाइयाँ बनाएंगे यह पूछा है। तो इसे सॉल्व करो बस, 5 से 5 कट जाएगा, 5 से 2 पर जाएगा, तो x की वैल्यू जो आएगी वो आएगी 20, ठीक है। तो 20 इसका सही सही आंसर हो जाएगा। तो 10 व्यक्ति जो है 10 घंटे में 20 चटाई बनाएंगे, ऑप्शन बी करेक्ट है यहाँ पे।
नेक्स्ट, अभी आपकी केमिस्ट्री के क्वेश्चन है। Petroleum is a mixture of which of the following? निम्न में से पेट्रोलियम किसका मिश्रण होता है? तो पेट्रोलियम होता है आपका, ऑप्शन है आपके सामने, option A hydrocarbons, option B लवणों का, ऑप्शन सी पॉलीमरों का, ऑप्शन डी तत्वों का। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन ए करेक्ट, हाइड्रोकार्बन। ठीक है, पेट्रोलियम जो होता है वो हाइड्रोकार्बन का मिश्रण होता है, ये आपको पता होना चाहिए। Next question number 42, Bhopal gas त्रासदी हुई थी जो, है ना, उसमें किस गैस के रिसाव के कारण हुई थी वो ये पूछा है। ऑप्शन है carbon dioxide, option B nitrogen, option C chlorine या ऑप्शन डी मिथाइल आइसोसाइनाइड। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका option D correct, methyl isocyanide. ठीक है, मिथाइल आइसोसाइनाइड की वजह से हुआ था और <clears throat> ये भोपाल में हुआ था। ठीक है, ये भी याद रखना। और आपसे एग्जाम में जो है पूछा जाता है, आपके कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है कि किस गैस के रिसाव के कारण हुआ था। ठीक है, तो ये आपको पता होना चाहिए, very important question. Next question number 43, what's in a lead pencil? Lead pencil में क्या होता है निम्न में से? तो ऑप्शन है, ऑप्शन ए लोहा, ऑप्शन बी चांदी, ऑप्शन सी सीसा या ऑप्शन डी ग्रेफाइट। तो लेड पेंसिल जो होती है आपकी उसमें होता है आपका ग्रेफाइट, ऑप्शन डी करेक्ट है यहाँ पे। Next question number 44, eating soda is, eating soda क्या होता है? तो ये होता है आपका सोडियम बाइकार्बोनेट। ठीक है, तो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे। ठीक है, sodium bicarbonate, option D correct है यहाँ पे। Next question number 45, who among the following is known as king of metal? King of metal किसे कहा जाता है? तो किंग ऑफ मेटल कहा जाता है आपका सोना को। ठीक है, सोना को कहा जाता है। ठीक है, गोल्ड को, याद रखना, ऑप्शन ए करेक्ट है यहाँ पे। Next question number 46, which chemical is used to develop photographic film? Photographic जो फिल्म होती है उनको डेवलप करने में इस्तेमाल किए जाने वाला रसायन कौन सा है, यह पूछा है। ऑप्शन है, option A sodium sulphate, option B sodium hydroxide, option C रजत ब्रोमाइड, ऑप्शन डी हाइड्रोक्विनॉन। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन सी करेक्ट। यहाँ पे जो सिल्वर ब्रोमाइड होता है वो यूज होता है फोटोग्राफिक जो फिल्म्स होती हैं उनमें डेवलप करने के लिए। ठीक है, उसमें डुबोया जाता है उनको, तो याद रखना। Next question number 47, what is the reason for the curdling of milk? दूध के दही के रूप में जमने का जो कारण है वो क्या है? तो दूध के जो दही बनने का जो कारण होता है वो होता है आपका लैक्टोबैसिलस जो जीवाणु होता है वो। तो ऑप्शन सी करेक्ट है यहाँ पे।
ठीक है, next question number 48, what is in birth control pills? गर्भ निरोधक गोलियों में क्या होता है? ऑप्शन है option A enzyme, option B steroid, option C growth hormone या ऑप्शन डी एंटीबायोटिक्स। तो इसके लिए जो सही आंसर होगा वो होगा आपका option B correct, steroid hormones. ठीक है, तो जिसकी वजह से गर्भपात हो पाता है। ठीक है, तो स्टेरॉइड हार्मोन होता है वो, ऑप्शन बी करेक्ट था यहाँ पे। नेक्स्ट, what is milk? दूध क्या है? ऑप्शन है प्राकृतिक विलयन, ऑप्शन बी प्राकृतिक पायस, ऑप्शन सी प्राकृतिक मिश्रण या ऑप्शन डी प्राकृतिक निलंबन। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन बी करेक्ट, यानी प्राकृतिक पायस। Next question number 50, which of the following polymer is used to make plastic crockery? निम्न में से किस बहुलक द्वारा प्लास्टिक क्रॉकरी बनाई जाती है? ठीक है, तो ऑप्शन है option A Dacron, option B nylon, option C Bakelite या ऑप्शन डी मेलामीन। तो मेलामीन जो होता है वो होता है, इसका सही रीजन होता है प्लास्टिक क्रॉकरी बनाने के लिए जो यूज होता है बहुलक पॉलीमर। ठीक है, ऑप्शन डी करेक्ट है यहाँ पे। ठीक है, तो ये थे आपके आज के पूरे 50 प्रश्न। ठीक है, वीडियो कैसी लगी आपको एक बार कमेंट करके जरूर बताना, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही। Okay, thank you, bye, all the best for exams दोस्तों, बाय।